Good morning everyone, welcome to exam Orbit classes. तो आज है 17 अक्टूबर और आज के सेशन में 17 अक्टूबर से संबंधित Current Affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है, तो जल्दी से एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको करना है कमेंट्स बॉक्स में। भारत के बाहर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया गया है? इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी या फिर यूएसए? इस सवाल का आंसर आपको क्लास के लास्ट में मिल जाएगा और जिनको आंसर पता है उनको कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और पहला सवाल है कि किस राज्य ने अपनी पहली थ्री डी प्रिंटेड इमारत का उद्घाटन किया है? तो याद रखेंगे इस इमारत का उद्घाटन केरल के द्वारा किया गया है। केरल में कहाँ पर किया गया है? तो केरल के तिरुवनंतपुरम में इस इमारत का उद्घाटन किया गया है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि इस इमारत को नाम क्या दिया गया है, तो इसे नाम दिया गया है अमेज 28। ये नाम आपको याद रखना है। इसका निर्माण किया है चेन्नई स्थित स्टार्टअप टोबेस्ता ने। आप सभी को ज्ञात होगा कि सितंबर 2023 में देश का पहला थ्री डी जो पोस्ट ऑफिस है ये कहाँ पर खोला गया है? तो ये बेंगलोर कर्नाटक में खोला गया है। अब आप मुझे कमेंट्स करके बताइए कि एशिया की सबसे बड़ी जो हेलीकॉप्टर फैक्ट्री है जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था, वो फैक्ट्री कहाँ पर खोली गई है? रिवीजन कर लेते हैं current affair. Global Ayurveda festival का जो पांचवा संस्करण है ये 1 दिसंबर से 5 दिसंबर तक कहाँ आयोजित किया जाएगा? तिरुवनंतपुरम में। इसरो अपना दूसरा स्पेस पोर्ट्स कहाँ पर स्थापित करेगा? तो आप याद रखेंगे तमिलनाडु के थूथुकुडी जिले के कुलसेकरपट्टनम में होगा। ठीक है, पहला तो आप सभी जानते हैं कहाँ पर है, तो श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश। किस राज्य में निफा वायरस संबंधित मामले सामने आए थे? तो केरल में आए थे। विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई है? तो ये दिल्ली में स्थापित की गई है। बात की जाए केरल की तो मैप में आप सभी लोकेशन देख लीजिए, ये है केरल। केरल की जो सीमा है वो तमिलनाडु और किससे लगती है? तो कर्नाटक से लगती है। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। आधिकारिक भाषा यहाँ की मलयालम है। मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन है। राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खां है। विधानसभा सीटें यहाँ पर 140 है। राज्यसभा सीटें कितनी हैं? तो राज्यसभा सीटें हैं 9। लोकसभा सीटें याद रखेंगे कितनी हैं? 20 है।
केरल की प्रमुख झीलें हैं वेम्बनाड झील, अष्टमुदी झील और पेरियार झील। यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं पेरियार, पंपा, भरतपुझा, जिसे हम भरतपुझा नदी के नाम से भी जानते हैं। यहाँ का प्रमुख फेस्टिवल है ओणम। प्रमुख लोक नृत्य याद रखेंगे कथकली है। मकर विलक्कू जो फेस्टिवल है ये सबरीमाला मंदिर के अंदर मनाया जाता है केरल में। भारत में सर्वाधिक लिंग अनुपात और साक्षरता किस राज्य की है? तो आंसर होगा केरल की। केरल के प्रमुख नेशनल पार्क हैं Anamudi Shola national park, Periyar national park, Silent Valley national park, Eravikulam national park और पंपादुम सोला नेशनल पार्क। यहाँ के प्रमुख अभ्यारण्य में है मुथंगा वन्यजीव अभ्यारण्य, चिन्नार वन्यजीव अभ्यारण्य, पेराविकुलम टाइगर रिजर्व और वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ये केरल के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको याद रखनी है। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगला सवाल है कि किस राष्ट्रीय उद्यान को एक ब्रिटिश वन अधिकारी पैट्रिक डी स्ट्रेची को साहित्यिक श्रद्धांजलि देने के लिए खोला गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे काजीरंगा नेशनल पार्क। जान लेते हैं इस न्यूज़ के बारे में। देखिए, काजीरंगा नेशनल पार्क को एक ब्रिटिश वन अधिकारी पैट्रिक डी स्ट्रेची को साहित्यिक श्रद्धांजलि देने के लिए 15 अक्टूबर को खोला गया। फ्रेंड्स, ये जो राष्ट्रीय उद्यान है यानी कि जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ये अक्टूबर में पर्यटकों के लिए खोला जाता है। पैट्रिक डी स्ट्रेची याद रखेंगे असम में भारतीय वन सेवा अधिकारी के रूप में इन्होंने कार्य किया है और इन्होंने असम में एक वन स्कूल की भी स्थापना की थी। तो पूछा जा सकता है आप सभी से एग्जाम में। काजीरंगा नेशनल पार्क की अगर बात की जाए तो इस अभ्यारण्य के उत्तर में ब्रह्मपुत्र नदी और दक्षिण में भारत में कार्बी आंगलोंग पर्वत है। उन्नीस सौ पिचासी में इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। 2007 में इस राष्ट्रीय उद्यान को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। यह राष्ट्रीय उद्यान पूर्वी हिमालय के जैव विविधता हॉटस्पॉट में स्थित है। तो ये कुछ पॉइंट हैं जो कि काजीरंगा नेशनल पार्क से संबंधित हैं, आप याद रखेंगे। अब रिवीजन कर लेते हैं, जैसे कि मंदिर अनुष्ठान कर्तव्यों के लिए रोबोट हाथी को शामिल करने वाला पहला भारत का जो पहला राज्य है वो कौन सा है? तो केरल है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गज उत्सव का उद्घाटन कहाँ किया? तो असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में किया था। अगस्त्यमलाई हाथी रिजर्व जिसे हाल ही में अधिसूचित किया गया, ये किस राज्य में है? तो ये आता है तमिलनाडु में।
खबरों में रहा दीपोर बील वेटलैंड कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये असम में है और ये मीठे पानी की सबसे बड़ी झीलों में से एक है और वर्ल्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा घोषित एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र भी है। और दीपोर बील वेटलैंड कहाँ पर है? तो ये असम में है। किसने असम की बाढ़ प्रबंधन परियोजना के लिए 108 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी? वर्ल्ड बैंक ने। असम की पहली अंडर वाटर जो सुरंग है ये किस नदी के नीचे बनेगी? तो ये सुरंग बनाई जाएगी ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे। असम की अगर बात की जाए तो मैप में आप सभी लोकेशन देखेंगे, ये है असम। असम की जो कैपिटल है वो है दिसपुर। असम की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो किसके साथ लगती है? तो यहाँ देख पाएंगे आप तो भूटान से लगती है और इसके अलावा बांग्लादेश से। भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो दो बार बांग्लादेश से सीमा साझा करता है? तो देखिए यहाँ से आप देखेंगे बांग्लादेश से सीमा लग रही है असम की, और यहाँ से भी आप देखेंगे तो बांग्लादेश से सीमा लग रही है। और तीनों ओर से घिरा हुआ राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा त्रिपुरा। असम के अन्य नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? तो इसमें शामिल है रायमोना, मानस नेशनल पार्क, औरंग, नामेरी, दीपोर बील, काजीरंगा, डिब्रू साइखोवा और दिहाइंग पटकाई। तो ये असम के प्रमुख नेशनल पार्क हैं जिनके बारे में आपको याद रखना है। अगला सवाल है कि मनोहर सिंह गिल का निधन हो गया, यह कौन थे? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे मनोहर सिंह गिल जिनका हाल ही में निधन हो गया है और ये पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त रह चुके हैं। तो ये एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। फ्रेंड्स पद्म विभूषण से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है और ये 1996 से 2001 तक भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में इन्होंने कार्य किया है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है, याद रखेंगे। अगला सवाल है कि केंद्र सरकार ने किस तिथि को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे 23 अगस्त को मनाया जाएगा। कब? 23 अगस्त को। देखिए ये घोषणा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा पहले ही कर दी गई थी, लेकिन इसे अब अधिसूचित अधिसूचना इसकी जारी कर दी गई है, जिसके कारण ये फिर से सुर्खियों में आ गया है। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाते हैं तो आंसर होगा 23 अगस्त। ठीक है, याद रखेंगे आप सभी। देखिए चंद्रयान थर्ड के चंद्रमा पर उतरने के विशिष्ट स्थान को शिव शक्ति नाम दिया गया और जिस स्थान पर चंद्रयान टू उतरा था उसे तिरंगा पॉइंट कहा गया है। 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा थर्ड ने सॉरी चंद्रयान थर्ड ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला मिशन बनकर एक ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है, जिसके कारण अंतरिक्ष दिवस कब मनाया जाएगा? तो 23 अगस्त को मनाया जाएगा। अगला सवाल है कि किस राज्य के नवापिंड सरदारा जो गांव है इसे सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का पुरस्कार मिला है। तो ये गांव कहाँ पर है? तो याद रखेंगे ये गांव आता है पंजाब में। कहाँ पर है ये गांव? तो याद रखेंगे पंजाब में है, जिसे भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 के खिताब से नवाजा गया है। पंजाब के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो इनका नाम है भगवंत मान। किस राज्य सरकार ने कानूनी सहायता रक्षा परामर्श प्रणाली लॉन्च की है? तो ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा हाल ही में लॉन्च की गई थी। संघी सहयोग संगठन मिलेट्स फूड फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया? मुंबई, महाराष्ट्र में। सार्वजनिक परिवहन वाले दुनिया के सबसे अच्छे शहरों की सूची में किस शहर को जगह मिली है? तो मुंबई को दी गई। हिमाचल प्रदेश ने कृषि और पशुपालन संबंधित कौन सी योजना शुरू की है? तो संजीवनी योजना शुरू की गई हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। अगला सवाल है कि भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड में वित्त निदेशक कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स वित्त निर्देशक बने हैं और इन्होंने पदभार संभाल लिया है और इनका नाम है बी के मोहंती। क्या नाम है इनका? तो याद रखेंगे बी के मोहंती इनका नाम है। केगी जेसी सॉरी के जो कैग जी जीसी मुर्मू है, ये आप सभी को ज्ञात होगा कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के भारी लेखा परीक्षक के रूप में इन्हें चुना गया है। राजेश राय आईटीआई लिमिटेड के सीएमडी के रूप में नियुक्त हुए हैं। बीवीआर सुब्रमण्यम ये नीति आयोग के सीईओ हैं। राजीव रघुवंशी भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया। कुलदीप द्विवेदी याद रखेंगे केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई के उप महानिरीक्षक ये नियुक्त किए गए। कौन? कुलदीप द्विवेदी। अगला सवाल है कि अंडर ट्वेंटी विश्व जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियनशिप किसने जीत ली है? तो फ्रेंड्स विश्व जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियनशिप है ना, इसका आयोजन किया गया था इटली में और इसे जीता है रौनक साधवानी ने, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। आयोजन कहाँ हुआ है? तो इटली में हुआ है। जो चवालीसवां शतरंज ओलंपियाड है ये 2022 में कहाँ पर हुआ था? चेन्नई में। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ यानी कि फीडे उज्बेकिस्तान 2026 में शतरंज ओलंपियाड की मेज़बानी करेगा। अगर आपसे पूछा जाए कि 2026 में शतरंज ओलंपियाड की मेज़बानी कौन करने वाला है तो आंसर होगा उज्बेकिस्तान। पैंतालीसवां शतरंज ओलंपियाड 2024 में कहाँ पर होगा? तो ये बुडापेस्ट में होगा। विश्व में जितने भी शतरंज के खेल होते हैं उन्हें कौन रेगुलेट करता है? तो फीडे करता है। फीडे का फुल फॉर्म क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ है। इसकी स्थापना 24 जुलाई 1924 में होती है। फीडे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो फीडे का मुख्यालय आता है लुसाने, स्विट्जरलैंड में।
और फ्रेंड्स, आप सभी जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय भी कहाँ पर है? तो लुसाने स्विट्जरलैंड में है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस खेल को 2028 के लॉस एंजल्स ओलंपिक में शामिल किया है? तो फ्रेंड्स, काफ़ी महत्वपूर्ण ये सवाल है। आप सभी जानते हैं कि ओलंपिक समिति की जो 141वीं बैठक है ये हाल ही में मुंबई में संपन्न हुई है। कहाँ पर? मुंबई, महाराष्ट्र में। तो इस बैठक में ही निर्णय लिया गया कि 2028 में लॉस एंजल में जो ओलंपिक होने वाले हैं, लॉस एंजल यानी कि अमेरिका में, तो इसमें शामिल किया गया है स्क्वैश, क्रिकेट और बेसबॉल को। आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो ये खेल आपसे पूछे जा सकते हैं, याद रखेंगे। बेसबॉल या सॉफ्टबॉल, फ्लैग फुटबॉल के साथ क्रिकेट को शामिल किया गया है। और ये बैठक याद रखेंगे कहाँ पर हुई है, तो मुंबई महाराष्ट्र में आयोजित की गई। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के वर्तमान में अध्यक्ष हैं थॉमस बाक। और आप सभी को ज्ञात होगा कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस देश की ओलंपिक समिति को निलंबित कर दिया था, तो रूसी ओलंपिक समिति को निलंबित कर दिया था। नागालैंड के पहले मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किसने किया है? तो नागालैंड का जो पहला मेडिकल कॉलेज है इसका उद्घाटन किया है मनसुख मांडविया जी ने। मनसुख मांडविया जी कौन है? तो ये केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं वर्तमान में, और इन्हीं के द्वारा इंग्लैंड के पहले, सॉरी, नागालैंड के पहले मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया गया है। और शैक्षणिक सत्र 2023-24 में 100 एमबीबीएस छात्रों को प्रवेश देने की अनुमति दी गई है। तो आपको तो बस इतना याद रखना है कि नागालैंड का जो पहला मेडिकल कॉलेज है इसका उद्घाटन किसने किया है। अगला सवाल है कि स्किल इंडिया ने रिटेलर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो रिटेलर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए जो साझेदारी हुई है ये कोको कोला इंडिया के साथ हुई है। किसके साथ हुई है? तो याद रखेंगे कोको कोला इंडिया के साथ यह साझेदारी की गई है। अगला सवाल है कि विश्व बैंक और जापान द्वारा किस देश में लचीला और समावेशी आपूर्ति श्रृंखला संवर्धन पहल शुरू की गई है? तो फ्रेंड्स, इस पहल की जो शुरुआत है ना, या कहें इस बैठक की जो शुरुआत है वो कहाँ पर हुई? मोरक्को में। मोरक्को में भी कहाँ पर हुई है? तो मोरक्को में आयोजित की गई थी माराकेच में। कहाँ पर? माराकेच। पूछा जा सकता है कहाँ पर है, ये मोरक्को में है। आप सभी जानते हैं कि मोरक्को हाल ही में काफ़ी सुर्खियों में रहा था क्योंकि यहाँ पर काफ़ी तेज भूकंप आया था। तो देखिए, विश्व बैंक ने जापान के साथ साझेदारी में और इटली, कोरिया गणराज्य, कनाडा और यूके के साथ मिलकर रोजगार सृजन और जलवायु परिवर्तन की दोहरी चुनौतियों का समाधान करने के उद्देश्य से एक पहल की शुरुआत की। और ये पहल से संबंधित जो बैठक है वो माराकेच यानी कि मोरक्को में आयोजित की गई थी।
तो मोरक्को की लोकेशन आप सभी मैप में देख लीजिए, ये है मोरक्को। मोरक्को की कैपिटल को कहते हैं रबात। मोरक्को याद रखेंगे अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है। मोरक्को को स्पेन से कौन सी जल संधि अलग करती है? तो जिब्राल्टर जल जल संधि इन्हें अलग करती है। क्लास की शुरुआत में जो सवाल मैंने आपसे पूछा था कि भारत के बाहर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे यूएसए में किया गया है। और यूएसए में भी कहाँ पर? तो मैरीलैंड में इसका उद्घाटन किया गया है। कहाँ पर? मैरीलैंड। कब किया गया? चौदह अक्टूबर को। फ्रेंड्स 19 फुट की इस प्रतिमा को स्टैचू ऑफ इक्वलिटी नाम दिया गया है और इसे किसने बनाया है? तो इसे बनाया है राम सुतार ने। ये आपको याद रखना है। राम सुतार ने ही गुजरात के अहमदाबाद में स्थापित सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा भी बनाई थी। कहाँ पर स्थापित की गई है? तो याद रखेंगे मैरीलैंड, अमेरिका में। मैरीलैंड की अगर बात की जाए तो देखिए अमेरिका के मैप में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मैरीलैंड। देखिए ये है वॉशिंगटन डीसी जो कि अमेरिका की कैपिटल है और यहाँ पर है मैरीलैंड। आप सभी को ज्ञात होगा कि भारत के बाहर निर्मित दुनिया के सबसे बड़े हिंदू मंदिर का उद्घाटन 8 अक्टूबर को किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो न्यू जर्सी यानी कि अमेरिका में किया गया था। अब रिवीजन कर लेते हैं कल के सेशन का कि कल हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था, जल्दी से रिवीजन करेंगे। क्रिस्टोफर लक्सन किस देश के प्रधानमंत्री होंगे? तो फ्रेंड्स ये नए प्रधानमंत्री होंगे कहाँ के? न्यूजीलैंड के। किस देश में रविन्द्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो वियतनाम में किया गया और किसने किया? तो डॉक्टर एस जयशंकर जी के द्वारा किया गया। महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 के लिए जूही शुभंकर का अनावरण किसने किया है? तो झारखंड के जो मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, इनके द्वारा किया गया है जूही शुभंकर का अनावरण। कौन सा राज्य परीक्षण के माध्यम से कार्यरत शिक्षकों को सरकारी कर्मचारी का दर्जा देने की योजना बना रहा है? तो किसके द्वारा यह योजना बनाई जा रही है? बिहार के द्वारा। सत्यजीत रे उत्कृष्टता फिल्म लाइफ टाइम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये पुरस्कार दिया जाएगा माइकल डगलस को, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। नागा रेजिमेंट की तीसरी बटालियन को प्रतिष्ठित प्रेसिडेंट कलर से किसने सम्मानित किया है? तो मनोज पांडे जी के द्वारा सम्मानित किया गया। नौवें जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन यानी कि पी ट्वेंटी के दौरान लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने ओम बिरला से पी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी किसने प्राप्त की है? तो ब्राजील ने प्राप्त की है। किसने? ब्राजील। दो दिवसीय लद्दाख जांस्कर महोत्सव 2023 के आठवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया? कांचो महबूब अली खां के द्वारा किया गया।
लॉरियस के एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इनका नाम है नीरज चोपड़ा, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। साउथ इंडियन बैंक ने निम्न में से किसको अपना नया चेयरमैन नियुक्त किया है? तो इनका नाम है बीजे कुरियन। तो बीजे कुरियन को नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। अब रिवीजन करेंगे टॉप टेन Statick GK क्वेश्चन। किस महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है? दक्षिण अमेरिका को। किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप कहते हैं? अफ्रीका को। किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? अंटार्कटिका को। किस महाद्वीप में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक पाया जाता है? एशिया में। किस महाद्वीप में ज्वालामुखी नहीं पाए जाते हैं? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में। कौन सा महाद्वीप प्यासी भूमि का देश कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? तो आप याद रखेंगे यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है। कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? बिट। कंप्यूटर भाषा कोबाल किसके लिए उपयोगी है? व्यावसायिक कार्यों के लिए है। अंतर्राष्ट्रीय मानवा अधिकार दिवस कब मनाते हैं? 10 दिसंबर को। आईने अकबरी के लेखक कौन हैं? तो याद रखेंगे अबुल फजल ने लिखा था। कल के सेशन में आपसे सवाल पूछे गए थे जिनके आंसर डिस्कस कर लेते हैं। रिलायंस की जियो मार्ट ने निम्न में से किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन ए यानी कि एम एस धोनी को। एंटी टेरर सम्मेलन कहाँ पर हुआ? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? नई दिल्ली में किया गया था। Right answer option B. किस अनुच्छेद में कहा गया कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? तो आर्टिकल 75 में कहा गया था। Right answer option A. Bharat के सिलिकॉन घाटी किस शहर में स्थित है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन डी बेंगलोर में स्थित है। अब आप सभी के लिए सवाल हैं जिनके आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करने हैं। तो पहला सवाल है कि ऑकस देशों के लिए किस देश की तीन कंपनियां खतरनाक पनडुब्बी बनाएंगी? ब्रिटेन, भारत, जापान या फिर अमेरिका। अगला सवाल, के वी आई सी ने किस आई I T संस्थान में एक नए एक नए खादी इंडिया आउटलेट का उद्घाटन किया? IIT Madras, IIT Delhi, IIT Kanpur या फिर आईआईटी रोपड़। निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय टेनिस खेल प्रतियोगिता घास के मैदान पर खेली जाती है? Australian Open, Wimbledon Open, French Open या इनमें से कोई नहीं।
हरित क्रांति का सर्वाधिक निराशाजनक परिणाम किस फसल को, किस फसल में देखने को मिला? सोयाबीन, मक्का, दलहन या फिर तिलहन। तो फ्रेंड्स, इनके जो आंसर है वो आपको कमेंट्स बॉक्स में करने हैं। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस क्लास की जो पीडीएफ है वो बाद में आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर EXAMS ORBIT CLASSES से लोगो आपको दिखाई देगा, तो जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ के अलावा Current Affairs से संबंधित जो भी अपडेट होता है वो ईजिली आपको कहाँ मिल जाता है, तो टेलीग्राम चैनल पर मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, टेलीग्राम चैनल आप सभी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और इसी के साथ ये बता दें आप सभी को कि देखिए जो मंथली Current Affairs होता है ये सभी वीडियो कंटिन्यू हो रही हैं आप सभी के, तो जिसने भी नहीं देखा है ना एक बार चैनल पर जाकर ज़रूर देख लीजिएगा, वहाँ पर आपको मिल जाएगी अगस्त 2023 का, सितंबर 2023 का, यहाँ तक कि जनवरी से मार्च तक का, जनवरी से लेकर अगस्त तक का और सितंबर का एक ही वीडियो में कवर कराया गया है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।